माँ मेथी खा रही है, छोटे बच्चों में पेट दर्द की समस्या जो है गर्म होता है, ठीक ना। और ठंड के समय में अगर आप मेथी खिलाते हैं तो बहुत चाव से खा रहा है, ठीक। तासीर होता है वो गर्म होता है। नमस्कार दोस्तों, मैं Umendra Maurya, Maurya Hi-tech goat farm में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों मैं आज आपको बताऊंगा मेथी खिलाने के फ़ायदे। यह समझिए बहुत लाभदायक है बकरियों के लिए और इस पर बहुत ध्यान देने वाली बातें मैं बताऊंगा, जो ध्यान देना आपको कि गाभिन है उसको कैसे खिलाना है, खाली है उसको कैसे खिलाना है, बकरों को कैसे खिलाना है और गाभिन को खिला रहे हैं तो क्या ध्यान दें उसमें, और दूध वाले को खिलाने के क्या फ़ायदे, इन सभी बातों पर हम बात करेंगे। ये बकरे को मैं खिला रहा हूँ, देखिए कितना तेज़ी से खा रहा है, देखिए आप देख रहे हैं, बहुत चाव से खा रहा है, ठीक। और बकरे बहुत चाव से खाते हैं, ठीक ना। बच्चों को खिलाने के भी बहुत फ़ायदे हैं। आइए पंकज जी अंदर हम लोग बात करते हैं। देख रहे हैं मेरा ब्रीडर है बर्बरी का, और बच्चे इधर खा रहे हैं। वो सबसे छोटे बच्चे हमारे फार्म के, उसके उधर उससे थोड़े से बड़े हैं और इधर सबसे बड़े हैं। छोटे बच्चे इस समय फार्म पर अभी और बकरियां बच्चा देने वाली है। देखिए सबसे छोटे बच्चे हमारे फार्म के सभी के सभी, ये उससे थोड़े से बड़े हैं और इधर उससे भी बड़े हैं, ठीक ना। और देखिए ये, और बकरियों की बात करें तो बकरियां हमारी इधर है, तो हम लोग बाहर चलते हैं। दोस्तों जैसे कि मैंने बताया, मेथी का जो तासीर होता है वो गर्म होता है और मेथी जो है गाभिन बकरी को आपको नहीं खिलाना है, पहली बात। और ठंड के समय में अगर आप मेथी खिलाते हैं तो बकरियों को ठंड नहीं लगेगी, इस बात को मानिए। ठंड में आपको बकरियों को मेथी खिलाना है और किन किन बकरियों को खिलाना है, आपके फार्म पे जितने बच्चे हैं सभी को खिलाना है। जो गाभिन बकरी है उसको छोड़ देना है। दूध देने वाली बकरी को आपको खिलाना है। दूध देने वाली को सबसे ज़रूरी जो होता है वो दूध देने वाली बकरी को खिलाना है। और क्यों खिलाना है दूध वाली बकरी को? क्योंकि दूध वाली बकरी को अगर खिलाएंगे तो इससे दूध बढ़ता है। बच्चा देने के ठीक पाँच दिन बाद, बकरी ने आज बच्चा दे दिया, उसके पाँचवें दिन जैसे बकरी ने हमारे बच्चा दे, देखिए इसको हम खिला रहे हैं, ले देखिए आप देख रहे हैं कैसे खा रही है, सभी को हम लोग देते हैं। तो बकरी ने बच्चा दिया तो ठीक पाँच दिन बाद बकरी को आपको देना है मेथी। अब कैसे देना है, आप तीस किलो की बकरी को पचास ग्राम मेथी दे सकते हैं, लेकिन पचास ग्राम कैसे देना आपको, जैसे आज आप दस ग्राम देंगे, कल भी दस ग्राम दीजिए, उसके बाद बीस ग्राम, उसके बाद तीस ग्राम, उसके बाद चालीस ग्राम, उसके बाद पचास ग्राम। पचास ग्राम से ज़्यादा आपको बकरी को मेथी नहीं खिलाना, इस बात को ध्यान रखें, क्योंकि ये गर्म तासीर का होता है, लूज मोशन भी हो सकता है। जितने हमारे पास बकरियां हैं ये सभी के सभी जो है इन्होंने बच्चा दे दिया है और सभी को हम लोग दस ग्राम के हिसाब से सभी को मेथी खिलाते हैं। और यह बहुत देख रहे हैं सभी के सभी खा रहे हैं और बहुत ही लाभदायक है। तो आप चारे में भी डाल सकते हैं इसको। जो बच्चे हैं उनको तीन से चार ग्राम आप दे सकते हैं, जो बकरी है उसको थोड़ा बढ़ा सकते हैं, जो गाभिन है उसको मत दीजिएगा। ठंड के दिन में बकरियों, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि इसका तासीर जो है गर्म होता है, ठीक ना, गर्म तासीर का होता है मेथी, जिसको अगर खिलाते हैं आप तो बकरियों को ठंडा नहीं लेगा। ये भी बकरी हमारी खाली है तो इसको भी हम लोग, क्योंकि इसने रिसेंट बच्चा दिया है, देखिए देख रहा है सभी के सभी बकरियां जो है मेथी खाती हैं। ये अब गाभिन है, वो भी लोडेड है। ये वाली बकरी हमारी जो है बच्चा दिया है, तो इसको भी हम लोग 10 ग्राम करीब में मेथी खिलाएं। देख रहे हैं सभी के सभी बकरियां बच्चे जो होते हैं सभी मेथी खाते हैं, उसमें हमने डाल दिया, वो खा जाएगी। तो इससे होगा दूध की गुणवत्ता भी बढ़ेगी, जिसमें फैट एन एस एस एन एफ आता है, साथ में उसके शरीर में गर्माहट बनी रहेगी। और जो मुख्य बात है, मेथी अगर देखिए जो भी माँ खाती है, जो भी माँ खाएगी उसके दूध में हो जाता है। देखेंगे जब गाँवों में कि औरत जब औरत का लड़का रहता है तो उसको मसाला मना कर दिया जाता है कि मसाला वाला अगर सब्जी औरत खा लेती है, जब बच्चा दूध पीता है तो उसको पचता नहीं है, उल्टी करने लगता है। तो जब मेथी आप खिलाएंगे तो दूध में जाएगा, तो दूध से वो कहाँ जाएगा, बच्चे के पेट में। तो जो छोटे बच्चे होते हैं, तो अगर माँ मेथी खा रही है, छोटे बच्चों में पेट दर्द की समस्या नहीं आएगी, पाचन भी अच्छा होगा। देखिए बकरी का दूध भी बढ़ गया, तो बच्चा देने के 5 दिन बाद से आपको चालू करना। आप 30 किलो बकरी को पर डे 50 ग्राम मेथी दे सकते हैं, ठीक ना, जब तक वो दूध दे रही है। जिस दिन बकरी गाभिन हो गई, मतलब हीट में आ गई, उस दिन से आपको मेथी देना बंद कर देना है। मतलब गाभिन बकरी को आपको मेथी नहीं खिलाना है। सौ बात की एक बात, ठंड के दिनों में जो आपके फार्म पे छोटे बच्चे हैं उनको जो छोटे, जैसे कि मैं आप 30 किलो पे मैंने बता दिया आपको कि 30 किलो जिनका वजन है उनको 50 ग्राम आप दे सकते हैं। तो उस हिसाब से आप डिवाइड कर सकते हैं कि 10 किलो पे जितना देना है। तो जो गाभिन होगी उसको छोड़कर आप दूध वाली को दीजिए, बच्चों को दीजिए, ब्रीडर को दीजिए। आप कंटिन्यू भी दे सकते हैं, कंटिन्यू देते हैं तो 20 ग्राम, 30 किलो पे 20 से 30 ग्राम आप पर डे दे सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और मेथी दाना जो होता है बहुत फ़ायदेमंद होता है, इसको देख लीजिए अच्छे से। और सभी लोग अपने फार्म पे ठंड के मौसम में ज़रूर यूज करें, क्योंकि ठंड के मौसम में इसका जो काम है डबल हो जाता है और अच्छा भी हो जाता है। तो ठंड में एक तो ठंड नहीं लगने देगा, बच्चे जैसे माँ खाएगी तो बच्चे भी दूध पियेंगे, तो बच्चों को जो है वो ठंड लगेगा नहीं, क्योंकि दूध के साथ अस्क जो है वो चला जाएगा। तो ये बहुत लाभदायक हुआ। तो आप लोग सभी लोग मेथी यूज करें, जिससे आपके बकरियों का हेल्थ अच्छा रहेगा।